तो दोनों ही लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन लगभग सेम है, सिर्फ प्रोसेसर डिफरेंस है। Dell G15 5520 में आपको मिलता है Intel i5 12 1500H जिसमें 12 कोर 16 थ्रेड है। वहीं Dell G15 5525 में मिलता है आपको Ryzen 5 6600 जिसमें 6 कोर 12 थ्रेड है। मेजर डिफरेंस ये है कि number of cores i5 वाले में ज़्यादा है तो उसकी परफॉर्मेंस जो है इससे ज़्यादा ही निकल के आएगी। बाकी जो ग्राफिक कार्ड है वो आर टी थर्टी फिफ्टी है, four G B ninety five forty G B दोनों के अंदर, एट जी बी रैम है, D D R five forty eight mega hertz की क्लॉक स्पीड के साथ, पाँच सौ बारह G B gen three S S D है दोनों के अंदर, WiFi six and Bluetooth five point one मिलता है आपको दोनों के अंदर। और यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट होम स्टूडेंट बेस आपको जो है लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। दोनों के पोर्ट वगैरह दोनों ही सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। साथ जो डिस्प्ले है दोनों में डिस्प्ले का जो लेवल है वो बिल्कुल सेम है, fifteen point six fifteen point six inch की ten eighty P W display है, एंटी ग्रे पैनल है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और टू फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस है forty five percent N T S C के साथ। दोनों में same fifty six watt hour की आपको बैटरी मिल जाएगी, टू आवर का बैकअप मिल जाएगा नॉर्मल टास्क के अंदर। गेमिंग के लिए आपको चार्जिंग प्लग इन चार्जिंग करना पड़ेगा। डिफरेंस आता है हमारा साइनबेस परफॉर्मेंस के अंदर, तो वहीं इंटेल वाले में आता है आपका जो सीपीयू स्कोर आता है thirteen thousand one hundred one, वहीं राइजन में आपका आता है nine thousand six hundred eighty six. Single core की बात करें तो साइनबेस सिक्सटीन हंड्रेड नाइन आता है इंटेल के अंदर और राइजन के अंदर आता है फोर्टीन हंड्रेड नाइनटीन। तो जाहिर सी बात है आपका जो इंटेल वाला वेरिएंट है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा साइनबेस आर ट्वेंटी के अंदर। वहीं बात करें गीक बेंच की, तो गीक बेंच का स्कोर भी जो है आपका इंटेल का ज़्यादा आ रहा है, वहीं एट थाउजेंड नाइनटीन आ रहा है मल्टी कोर एंड सिक्सटीन ट्वेंटी nine आ रहा है सिंगल कोर। वहीं राइजन में मल्टी कोर आ रहा है one hundred seventy two and single core आ रहा है फोर्टीन फोर्टीन। तो गीक बेंच स्कोर पे जो है आपका इंटेल का काफ़ी हाई है। पीसी मार्क टेन में जो है डिफरेंस थोड़ा सा लेस है, वहीं इंटेल में आता है six thousand seven hundred fifty four और राइजन में आ रहा है सिक्स थाउजेंड two hundred thirty three. बात करें थ्री डी मार्क स्कोर की, तो यहाँ भी आपको जो है इंटेल में मिल रहा है five thousand six hundred forty five और राइजन में मिल रहा है फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड थ्री। यहाँ डिफरेंस नॉर्मल है, पर अगर सीपीयू स्कोर देखें तो इंटेल का सीपीयू स्कोर अराउंड nine thousand eight hundred sixty four आ रहा है और वहीं राइजन का सीपीयू स्कोर six thousand three hundred eighty eight है, जहाँ ये एक मेजर डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा है थ्री थाउजेंड पॉइंट्स का। बात करें गेमिंग की, तो गेमिंग में उन्नीस बीस का अंतर रहता है, जहाँ इंटेल में आपको वैलोरेंट हाई सेटिंग पे टू हंड्रेड एफ पी एस मिलते हैं, वहीं आपको डेल जी राइजन वाले वेरिएंट में हाई सेटिंग पर वन हंड्रेड एटी से टू हंड्रेड एफ पी एस तक का वेरिएंट देखने को मिल जाता है। वहीं इंटेल में फोर्जा होराइजन फाइव हाई सेटिंग पे सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव तक का एफ पी एस मिलता है, वहीं राइजन के अंदर भी आपको सेवेंटी प्लस एफ पी एस देखने को मिल जाएंगे। जी टी फाइव में जो है मेजर डिफरेंस देखने को मिला है, जी टी ए फाइव में आपको इंटेल में वन हंड्रेड ट्वेंटी एफ पी एस मिलेंगे और वहीं राइजन वाले वेरिएंट में आपको सिर्फ सत्तर से अस्सी एफ पी एस देखने को मिल जाते हैं। वहीं रेड डेड रिडेम्पशन टू के अंदर मिड प्रीसेट अगर यूज करते हैं तो इंटेल में आपको मिलते हैं सेवेंटी टू एटी एफ पी एस और वहीं राइजन के अंदर में आपको मिलते हैं sixty five to seventy F P S. तो ये डिफरेंस है Benchmarks का और गेमिंग परफॉर्मेंस का। अब बात करें कौन सा आपको लेना चाहिए, तो अभी अमेजन पे Dell G15 Ryzen वाला एट्टी वन थाउजेंड के अंदर मिल रहा है, जिसमें आठ जी बी रैम है और वहीं चार हज़ार आप एक्स्ट्रा दे तो एट्टी फाइव थाउजेंड का मिल रहा है Dell G fifteen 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 fifty five twenty I five वाला, लेकिन इसके अंदर यहाँ पर सोलह जी बी रैम दिखा रहा है। तो सोलह जी बी रैम वाला मॉडल आपको एट्टी फाइव थाउजेंड में मिल रहा है, तो इंटेल वाला वेरिएंट काफ़ी काफ़ी अच्छा है। और अगर आपको ये एट जी बी वेरिएंट मिल रहा है एट्टी फाइव थाउजेंड के अंदर, तब भी जो है इंटेल वाला वेरिएंट राइजन वाले से काफ़ी अच्छा है। फोर थाउजेंड एक्स्ट्रा दे के आप लगभग twenty two twenty five percent का बूस्ट ले रहे हैं राइजन वाले वेरिएंट से।